आप सभी का हमारे इस एजुकेशनल चैनल पे बहुत-बहुत स्वागत है यह जो आज का वीडियो है इस्पेशली जूनियर स्टुरेंट्स के लिए है इस्पेशली जूनियर स्टुरेंट्स के लिए और खासकर पैरेंट्स के लिए वैसे parents के लिए जो अपने बच्चों का नामंगन केंद्रिय विद्याले संगठन में करवाना चाहते हैं जी हाँ केंद्रिय विद्याले संगठन देश के प्रतिष्टित विद्यालेयों में आता है इस विद्याले में नामंकन करवाने के लिए जादा से जादा पैरेंट्स इंट्रेस्टेड होते हैं उसका वज़ा ये है कि ये CBSE से CBSE का स्कूल है CBSE से रिलेटेड है ये और सबसे बड़ा important ये है कि पढ़ाई की गुणवत्ता पढ़ाई की quality बहुत अच्छी है और fee बहुत ही कम लगता है fee का जो rate है वो काफी कम है यही वज़ा है कि जो maximum parents है वो interested होते हैं अपने बच्चों को यहाँ नामंकन करवाने के लिए जी हाँ तो केंद्रे विदाले संगठन ने नाम admission के लिए notification जारी कर दिया है इस वीडियो में admission के सारे procedure उसके application form बढ़ने का प्रिकडिया उसकी अंतिम्ति थी इन सारी बातों की जानकारी आपको मिलेगी आप वीडियो में अंत तक बने रहे हैं आईए हम लोग इसके बार 19 मार्च 2019 जी हाँ अगर आपको अपने बच्चों को पहली कक्षा में नामंकन करवाना है तो आप online application form फिल कर सकते हैं एक मार्च 2019 से 19 मार्च 2019 के बीच और अगर इतमेंस फॉर्म बढ़ने का जो last date होगा वो 19 मार्च 2019 है अगर इतमेंस यह जो फॉर्म भढ़ा जाएगा यह और इसका जो detail information है और form भढ़ने का जो link है वो आपको website address मैं आपको बताने जा रहा हूँ www.kvsangaton.nic.in यह आपका website का address है इस website पे आप केंद्रे विदाले संगठन के नामंकन से समदित detailed information प्राप्त कर सकते हैं साथ ही साथ आप form भी इसी के link से आप फिल कर सकते हैं नेक्स्ट है दूसरी एवम अन्यकक्षाओं के लिए आविदन देखे ग्यार हवी के लिए भी notification नहीं आया है इटमिस 11th के लिए नहीं आया है लेकिन class 2 और अन्य 3,4,5,6 जो भी है class 2 या अन्यकक्षाओं के लिए जो application है वो application 2nd April 2019 से 9 April 2019 तक आप फिल कर सकते हैं इतमिस class 2 एवम अन्यकक्षाओं के लिए दूसरी कक्षा एवम अन्यकक्षाओं के लिए आप 2nd April 2019 से 9 April 2019 मतलब 2 April 2019 से 9 April 2019 तक आप आविदन ऑन्लाइन आविदन कर सकते हैं जी हां वैसे parents जिनकी चाहत है कि उनके बच्चों का नामंकन केंद्रे विदाले संगठन में हो जाए तो उनको तयार हो जाना चाहिए 1st March 2019 से फॉर्म फिल करनी के प्रक्रिया शुरू होने वाली है जिन जिन documents का requirement है वो सारे documents वो arrange कर लें और ज़्यादा detail information कर वो लेना चाहते हैं तो www.kv.sangatan.nic.in को visit करें friends मुझे लगता है कि ये जो वीडियो है आपके लिए काफी कारगर काफी उप्यूगत है काफी valuable है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो kindly हमारे इस channel को subscribe करिए और अपने दोस्तों के बीच share करिए मुझे लगता है कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा आज के लिए इतना ही thank you very much all the best और जैमातादी